देश के रक्षा मंत्री, श्री राजनात सेंजी, चीफ अब डिफेंस स्टाफ, जन्रल विपिन रावत, थल सेना, नव सेना, और वायु सेना द्यक्ष, रक्षा सचीव, एन्सीची महानिर्देशक, और देश भर से यहां जुटे, राष्ट्र भक्ती की उर्जा से, ओत प्रोत एन्सीची कडेट्स, आप सभी युवासाथियों के बीच, जितनी भी पल बिताने का मोका मिलता है, एक भवती सुख़द अनुभव देता है। अभी जो आपने यहां मार्च पास किया, कुछ केडेट्स ने पहरा सलींग का हुनर दिखाया, जो यह सांस्कृतिक प्रदर्शन हुआ, वो देखकर सिर्फ मुझे नहीं, आप टीवी के माध्यम से भी जो लोग देखते हुँगे, हर किसी को घर्म मैसूस होता हुगा। देश के कौने कौने से आकर, आपने 26 जन्वरी की परेड में भी बहत्रीन प्रदर्शन किया है, आपकी इस महनत को पूरी दुनिया ने देखा है, हम देखते हैं, दुनिया में जिन भी देशों में समाज जीवन में अनुशाचन होता है। ऐसे देश सभी शेत्रों में अपना पर्चम लहराते हैं। और भारत में समाज जीवन में अनुशाचन लाने की ये बहुत एहम भूमी का NCC बख्खुबी निभा सकती है। और आप में भी ये संस्कार जीवन परियंत रहना चाहिए। NCC के बाद भी अनुशाचन की ये भावना आपके साथ रहनी चाहिए। इतना ही नहीं आप अपने आसपास के लोगों को भी निरंतर इसके लिए प्रेरित करेंगे। तो भारत का समाज इससे मजबूत होगा, बेश मजबूत होगा। साथियों, दुनिया के सबसे बड़े यूनिफॉर्म, यूत और नाशन के रूप में NCC ने अपनी जो चबी बनाई है, वो दीनों दीन और मजबूत होती जा रही है। और जब मैं आपके प्रयास देखता हूँ, तो मुझे बहुत खुशी मिलती है, आप पर भरोसा और मजबूत होता है। सौर्य और सेवाभा भारतिय परंपरा को जहां बढ़ाया जा रहा है, वहां NCC कड़ेट नजर आता है। जहां सम्मिधान के पती लोगों में जागरुकता प्रदा करने का अभियान चल रहा है, वहां भी NCC कड़ेट दिखते हैं। परियाबरन को लेकर कुछ अच्छा काम हो रहा है, जल सवरक्षन या स्वच्छता से जुड़ा को अभियान हो, तो वहां NCC के कड़ेट जरूर नजर आते हैं। संकट के समय में आप सभी जिस अध्भूत तरीके से, संगठित तरीके से काम करते हैं, उसके उधारन बाकी जगह पर बहुत कम देखने को मिलते हैं। बाड़ हो या दूसरी आपदा, बिते वर्ष, NCC के कड़ेट्स ने मुश्किल में फसे देश वास्यों के राहत और बचाओं में सहायता की है। कोरोना के इस पूरे कानखन में लाखो लाग कड़ेट्स ने देश भर में जिस प्रकार प्रशासन के साथ मिलकर, समात के साथ मिलकर काम किया है। वो प्रशासन नहीं है। हमारे समिधान में जिन नागरिक करतवियों की बात कही गई है, जिनकी हमेसे अपैक्षा की गई है, वो निभाना सभी का दाईक्व है। हम सभी इसके साक्षी हैं कि जब सिविल सुसाइटी, स्थानिय नागरिक अपने करतवियों पर बल देते हैं, तब बड़ी से बड़ी चुनोतियों को भी हल किया जा सकता है। जैसे आप भी भली भाती जानते हैं कि हमारे देश में एक समय में नक्सलवाद, माववाद कितनी बड़ी समस्या थी। देश के सैंकडों जीले इससे प्रभावित थे। लेकिन स्थानिय नागरिकों का करतव्य भाव और हमारे सुरक्षा बलों का सावरिय साथ आया, तो नक्सलवाद के कमर तूटनी शुरू हो गई। अब देश के कुछ गिंती के जिलों में नक्सलवाद सिबट कर रह गया है। अब देश में न सिर्फ नक्सली हिंसा बहुत कम हुई है, लेकिन अनेकों युवाद हिंसा का रास्ता छोड़ कर विकास के कार्यों में जुड़ने लगे हैं। एक नागरी के तौड़ पर अपने कर्तव्यों को प्राथ्विक्ता देने का प्रभाव हमने इस कॉरोना काल में भी देखा है। जब देश के लोग एक जुड़ हुए अपना दाई तो निभाया तो देश कॉरोना का अच्छी तरह मुकाबला भी कर पाया। साथ्यों ये कालखन चुनवती पुन तो रहा पर ये अपने साथ अउसर भी लाया। अउसर चुनवतीयों से निपटने का, विजयी बनने का, अउसर देश के लिए कुछ कर गुजरने का, अउसर देश की च्छमताए बढनाने का, अउसर आत्म निर्भर बनने का, अवसर साधारन से असाधारन असाधारन से सर्वस्रेश्ट बननेगा इन सब लक्षों की प्राप्ति में हारत की युवाशक्ति की मुमिका और युवाशक्ति का योगजान सबसे महत्वपुन है आप सभी के भीतर भी मैं एक राष्ट सेवक के साथ ही एक राष्ट रक्षक भी देखता हूँ इसलिए सरकार ने विशेश प्रयास किया है कि एन सी सी की भुमिका उसका और विस्तार किये जाए देश की सीमावर्ती और समुद्री किनारों की रक्षा और सुरक्षा से जुड़े नेट्वर्क को ससक्त करने के लिए एन सी सी की भागीदारी को बढ़ाया जादा है पिछले वर्ष पंदरा अगस्त को ये एलान किया गया था कि कोस्टल और बॉर्डर एरिया के करीब पौने दो सो जिलों में एन सी सी को नया दाइत्व दिया जाएगा इसके लिए लगबग एक लाख एन सी सी कैड़ेट्स को आर्मी नेवी और एर फोर्स ट्रेन कर रही है इसमें भी एक तिहाई बन थार्ड हमारी गल्स करे रहे हैं गल्स कैड़ेट्स को ट्रेनिंग दी जा रही है इन कैड़ेट्स का सेलेक्शन सभी स्कूलों और कॉलेज हो चाहे वो सरकारी हो प्राइवेट हो केंडर के हो या राज सरकार के हो सभी को इसमें सामिल किया जा रहा है एन सी सी की ट्रेनिंग उसकी शमताओं को भी सरकार तेजी से बढ़ा रही है अब तक आपके पास सिर्फ एक फाइरिंग सिमुलेटर होता था इसे अब बढ़ा कर 98 किया जा रहा है करीब परिब 100 कहां एक और कहां 100 माइक्रो लाइट फ्लाइट सिमुलेटर उसको भी पास से बढ़ा कर 44, 44 और रोविंग सिमुलेटर को ग्यारा से बढ़ा कर 60 किया जा रहा है यह आधुनिक सिमुलेटर एंसी सी ट्रेनिंग की क्वालिटी को और सुधारने में मदद करेंगे साथ क्यों यह आयोजन अभी जीज ग्राउन पर हो रहा है उसका नाम फिल्म मार्सल के एम करियप्पा जी के नाम पर है वो भी आपके लिए बड़ी प्रेणा है करियप्पा जी का जीवन शाओरिय की अनेक गासाओं से बढ़ा हुआ है 1947 में उनके राणनितिक कौशल की वज़ा से भारत को युद्ध में निरनायक बढ़त बिली थी आज फिल्म मार्शल के एम करियप्पा जी की जन्म जैनती है मैं सभी देशवास्यों की तरब से आप NCC के केड़ेट की तरब से उन्हें आदर पुर्वक सद्धांजली अर्पित करता आप मैंसे भी अनेख साथियों की ये प्रबल इच्छा होगी कि आप भारत की डिफेंस पोर्सिस का हिस्सा बने आप सभी में वो सामर्थ भी है और सरकार आपके लिए अवसर भी बढ़ा रही है विशेश रुप से गर्ल्स केड़ेट्स को मैं आगरे से कहूंगा कि आपके लिए अब ये अवसर अनेक अवसर आपका इंतजार कर रहे हैं मैं आपने सामने भी देख पा रहा हूँ और आखड़े भी बताते हैं कि बीते वर्षों में एंसी सी में गर्ल्स करड़ेट्स में करीब करीब 35 परसेंट 35 प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है अब हमारी फोर्सीज के हर फ्रंड को आपके लिए खोला जा रहा है भारत की भीर बेटियां हर मोर्चे पर शत्रु से लोहा लेने के लिए आज भी मोर्चे पर डटी हुई है आपके शावर्य की देश को जुर्रत है और नई बुलंदी आपका इंतजार कर रही है और मैं आपको और आप में बविश्य की आफिसर्स बविश्य के आफिसर्स भी देख रहा हूँ मुझे आध है मैं जब कुछ दो ढ़ाई महने पहले दिवाली पर जेसल मेर की लौंगे वाला पोस्ट पर गया था तो कई यंग अफिसर्स से मेरी मिलाकात हुई थी देश की रक्षा के लिए उनका जजबा उनका होसला उनके चहरे पर दिख रही अदम में इचा सकती मैं कभी भोल नहीं सकता है साथ क्यों लौंगे वाला पोस्ट का भी अपना एक गवरो मही जहां से है सन इकत्तर के यूद में लौंगे वाला में हमारे वीजवीर जाबाजों ने मिरना एक विजय प्राप्त की थी तब पाकिस्तान से युद्ध के दौरान पूरब और पस्चिम के हजारो किलोमेटर लंबे बॉर्डर पर भारत की फोज ने अपने प्राक्रम से दुश्मन को धूल चटा दी थी उस युद्ध में पाकिस्तान के हजारो सैनिकों ने भारत के जाबाजों के सामने सरेंडर कर दिया था सन इकोतेर की ये जंग भारत के मित्र और हमारे पडोसी देश बंगला देश के निर्माण में भी सहायक बने इस वर्ष इस युद्ध में विजय के भी पचास वर्ष हो रहे हैं भारत के हम लोग 1971 की जंग में देश को जिताने वाले भारत के बीर बेटे बेटियों के साथ उनके शारिय आज पुरा देश उन्हें सेल्यूट करता है इस युद्ध में देश के लिए जो सहीद हुए आज मैं उन्हें अपनी सद्धान लिए अर्पित करता हुए साथियों आप सभी जब दिल्ली आये हैं तो नेशनल वार मेमोरियल जाना बहुत स्वाभावी है राष्ट रक्षा के लिए जीवन अर्पित करने वालों को सम्मान देना हम सभी का दाइत्व है बल्कि इस गणतंत्र दीवस को तो हमारा जो गैलेंट्री एवर्ट पोर्टल है www.galantryavort.govgov.in उसको भी नए रंग रूप में रिलाउंच किया गया है इसमें परम बीर और महवीर चक्र जेसे सम्मान पाने वाले हमारे बीर सहीनिकों के जीवन से जुड़ी जानकार गया तो है है आप इस पॉर्टल पर जाकर इनकी विर्ता को नमन कर सकते हैं और मेरा NCC के वर्तमान और पुर्व सभी कड़ेट्स आग रहा हैं कि आपको इस पॉर्टल पर जाना चाहिए जुड़ना चाहिए और लगातार उसके साथ एंगेज रहना चाहिए तात्यों मुझे ये भी बताया गया है कि जो NCC डिजिटल प्रेट्फरम बनाया गया है उसमें अभी तक 20,000 से जादा केड़ेट्स जुड़ चुके हैं इन केर्डेस ने अपने अनुभव अपने आईडियाज शेर करना शुरू भी कर दिया है मुझे विश्वात है कि आप सभी इसी प्रेट्फरम का जादा से जादा उप्योग करेंगे साथियों राष्ट भक्ति और राष्ट सेवा के जिन मुल्यों को लेकर आप चले हैं उनके लिए ये साल बहुत महत्वपून है इस वर्ष भारत अपनी आज़ादी के 75 वर्ष में प्रवेश करने वाला है ये वर्ष नेताजी सुभात अंद्र बोष की 125 वी जन्व जन्ती का भी है जीमन में प्रेणा के इतने बड़े अवसर एक साथ आएं ऐसा कम ही होता है नेताजी सुभात जिन्नोंने अपने पराकरम से दुनिया की सबसे मजबुत सत्ता को हिला कर रख दिया था आप नेताजी के बारे में जितना पढ़ेंगे उतना ही आपको लगेगा कि कोई भी चुनावती इतनी बड़ी नहीं होती कि आपके होसले को डिगा सके देश की आजादी के लिए अपना सब कुछ ने उचावर कर देने वाले ऐसा अनेक भीर आपको अपने सपनों का भारत बनाते हुए देखना चाहते हैं और आपके जीवन के अगले 25-26 साल बहुत महत्वपूण है ये 25-26 साल भारत के लिए भी उतने ही एहम है वर 2047 में 2047 में जब देश अपनी स्वतंत्रता के सौवर्थ पूरे करेगा तब आपके आज के प्रयांस भारत की इस आत्रा को मजबूती देंगे यानि ये वर्ष एक कडेट के रुप में और नागरिक के रुप में भी नए संकल्प लेने का वर्ष है धेस के लिए संकल्प लेने का वर्ष है जिस सामुहिक सक्ती से एक राष्ट एक मन से हमने सामना किया उसी भावना को हमें और ससक्त करना है। हमें देश की अवर्थ ववस्ता पर इस महामारी के जो दुस्प्रभाव पड़े हैं उसको भी पूरी तरह नेश्ट नाबूत करना है। और आत्मंदिर भर भारत के संकल्प के हुवी हमें पूरा करके दिखाना है। ताथ क्यों? बीते साल भारत ने दिखाया है कि वाइरस हो या बॉर्डर की चुनवती भारत अपनी रक्षा के लिए पूरी मजबूती से हर कदम उठाने में सक्षम है। वैक्सिन का सुरक्षा कबच हो या भी भारत को चुनवती देने वालों के इरादों को आधूनिक मिसाइल से द्वस्त करना भारत हर मोर्चे पर समरता है। आज हम वैक्सिन के मामले में भी आत्मनिरवर है और अपनी सेना के आधूनिक करन के लिए उतनी ही तेजी के से प्रयास कर रहे है। भारत की सभी सेनाएं सर्वस्त हो इसके लिए हर कदम उठाए जा रहा है। आज भारत के पास दुनिया की बहतरीन वार मशीन्स है। आपने आज मिडिया में भी देखा होगा कल ही भारत में फ्रांस से तीन और रफाइल फाइटर प्लेन आये है। भारत के इन फाइटर प्लेन सी मिड एर ही रिफ्यूलिंग हुई है। और ये रिफ्यूलिंग भारत के मित्र उनाइटेड अरव अमिरात ने की है। और इसमें ग्रीस और सौधी अरव ने सयोग किया है। ये भारत के खाड़ी देशों के साथ मजबूत होते समंधों की एक तस्वीर भी है। साथियों अपनी सेनाओं की जादातर जरुरतों को भारत में ही पुरा किया जा सके। इसके लिए भी सरकार द्वारा बड़े फैसले लिए गए है। सो से जादा सुरक्षा से जुड़े सामानों की विदेशों से खरीद को बंद कर उनको भारत में ही तयार किया जा रहा है। अब भारत का अपना तेजर फाइटर हमारा तेजस फाइटर फ्लेन समंदर से लिएकर आश्मान तक अपना तेज ठाला रहा है। हाल में वायू सेना के लिए असी से जादा तेजस का ओर्डर भी दिया गया है। इतना ही नहीं आर्टिफिशल इंट्रिजन्स आधारित वार्फेर में भी भारत किसे से पीछे ना रहे। इसके लिए हर जरूरी आर एंडी पर फोकस किया जा रहा है। वो दिन दूर नहीं जब भारत डिफेंस इक्विक्मेंट के बड़े मार्केट के बजाए एक बड़े प्रोडूशर के रूप में जाना जाएगा। साथियों आत्म निर्भरता के अनेक लक्षों को आज आप साकार होते हुए देख रहे हैं। तो आपके भीतर गर्व का एसास होना बहुत स्वाभावी है। आप भी जब अपने में अपने दोस्तों के बीच में लोकल के प्रती उत्सा अनुभव कर रहे हैं। मैं देख रहा हूँ कि ब्रांच को लेकर भारत के युवाओं की प्रेफरेंस में भी एक बड़ा बडलाव आया है। अब आप खादी को ही लीजिये। खादी को किसी जमाने में नेताओं के लिवास के रूप में ही अपने हाल पर छोड़ दिया गया था। आज वही खादी युवाओं की पसंदिदा ब्रांड बन चुका है। खादी के कुर्ते हो, खादी का जकेट हो, खादी का दुसरा सामान हो, वह आज युवाओं के लिए फैशन का सिंबल बन चुका है। इसी तरह आज टेक्टाइल हो या इलेक्ट्रोनीज, फैशन हो या पैशन, तो हार हो या शादी, लोकल के लिए हर भारतिया वोकल बनता जा रहा है। कोरोना के मुश्किल समय में भी भारत में रिकॉर्ड संक्याम है, स्टार्ट अप्स बने हैं, और रिकॉर्ड युनिकॉर्ण देश के युवाओं ने तयार किया है। साथियों, 21 वी सदी में आत्म निर्वर भारत के लिए आत्म विस्वासी युवा, यह इसकी पहली शर्त है, बहुत जरूरी है, यह आत्म विस्वास, फिटनेस से बढ़ता है, एजुकेशन से बढ़ता है, स्कील और उचीत अवसरों से आता है। आज सरकार बेश की युवाओं के लिए जरूरी इनी पहलूओं पर काम कर रही हैं, और इसके लिए सिस्टम में हमें हर जरूरी रिफॉंस भी किये जा रहे हैं। हजारों अटल टिंकरिंग लैब से लेकर के बड़े आधुनिक शिक्षा संसान तक स्कील इडिया मिसन से लेकर मुद्रा जैसी योजनाओं तक सरकार हर दिशा में प्रयास कर रही है। आज फिटनेश और स्पोर्ट को भारत में अबुतपुर्व प्रात्विक्ता दी जा रही है। फिट इंडिया भ्यान और खेलो इंडिया भ्यान देश के गाउं गाउं में बहतर फिटनेस और बहतर टैलेंट को प्रोशाइट कर रहा है। फिट इन्डिया भ्यान और योग को प्रोचान देने के लिए तो NCC में भी विशेश कारकम चलते हैं। नई नेशनल एजुकेशन पॉलिशे के माध्यम से भारत के एजुकेशन सिश्ट्रिक को भी प्री नर्सरी से लेकर प्रीटरी तक स्टूडेंट सेंट्रिक बनाया जा रहा है। अपने बच्चों को युवा सांत्यों को अनावश्यक दबाव से मुक्त करके उसकी अपनी इच्छा अपनी रूची के हिसाब से आगे बढ़ने के लिए माहोल बनाया जा रहा है। खेती से लेकर स्पेस सेक्टर तक हर स्टर पर युवा टैलेंट के लिए युवा उद्द्यम्यों के लिए अवसर दिये जा रहे हैं। आप इन अवसरों का जितना लाप उठाएंगे उतना ही देश आगे बढ़ेगा। हमें वयम राष्ट जागरयाम इस वैदिक आहमान को 21 सदी की युवा उर्जा का उद्गोष बढ़ाना है। हमें इदम राष्टाय इदम नममा यानि ये जीमन राष्ट को समर्पित है इस भावना को आत्मसात करना है। हमें राष्ट हिताय राष्ट सुखायच का संकल्प लेकर प्रतेग देश वाची के लिए काम करना है। आत्म बद सर्वभूतेशू और सर्वभूत हितेरता यानि सब का साथ सब का विकास सब का विश्वात के मंत्र के साथ हमें आगे बढ़ना है। अगर हम इन मंत्रों को अपने जीवन में उतारेंगे तो आत्म निर्भर भारत के संकल्प के सिद्धी में बहुत ज्यादा समय नहीं लगेगा। एक बाद फिर आप सभी को गन्तंत्र दिवेश परेड का हिस्सा बनने के लिए बहुत बहुत भ़़ाई और भविश के लिए भी अनेक अनेक मंगल कामनाए। बहुत बहुत धन्यवाद भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद